दोस्तों, आप सभी कछुए के बारे में तो जानते ही हैं। बहुत से लोग इन्हें अपने घरों में पालते हैं क्योंकि इनको पालना शुभ माना जाता है। kachhua पानी और ज़मीन दोनों में रह सकता है। इनके पास एक सुरक्षा कवच होता है जिसका इस्तेमाल ये खतरे के वक्त अपने आप को छुपाने के लिए करते हैं। ये ऐसे जानवर हैं जो लंबे समय तक जिंदा रहते हैं, लेकिन इनकी सही उम्र का पता लगाना आसान नहीं है। वैसे तो इस दुनिया में कछुओं की तीन सौ से भी ज़्यादा प्रजातियां मौजूद हैं, जिसमें से आज हम आपको कुछ ऐसी प्रजातियों से मिलाने वाले हैं जो दुनिया में सबसे सुंदर माने जाते हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। नंबर दस, रेड ईयर स्लाइडर। दोस्तों, ये kachhua दक्षिणी संयुक्त राज्य और उत्तरी मैक्सिको का मूल निवासी है। ये kachhua अक्सर धीमी गति से चलने वाली धारा, खाड़ी, झील, तालाब और दलदलों में पाया जाता है। ये kachhua बहुत ही अच्छा तैराक होता है और ये अपना ज़्यादातर समय पानी में ही बिताता है। लाल कानों वाले ये कछुए अपने शरीर के तापमान को स्थायी रखने के लिए बहुत कुछ करते हैं और ऐसा करते समय ये एक दूसरे के ऊपर रहना पसंद करते हैं। थोड़ी सी भी हलचल या आवाज़ से ये अपने कवच और पानी के अंदर चले जाते हैं। इनके सिर पर बने लाल कान वाले निशान के कारण ही इनका नाम रेड ईयर स्लाइडर रखा गया है। बात करें इसकी सुंदरता की तो इनके पीले शरीर पर काले रंग के धब्बे होते हैं और उनके मुंह और पैरों पर पीले और काले रंग का अच्छा कॉम्बिनेशन है। साथ ही इनके कवच पर पीले खंड और सफ़ेद रेखाएं होती है जो बढ़ते समय के साथ भूरे रंग में बदल जाती है, जो इसकी सुंदरता को और भी बढ़ाती है। नंबर नौ, येलो बेलेड स्लाइडर। दोस्तों, ये kachhua अमेरिका में पाया जाता है और ये तालाब में रहने वाले कछुओं की उप प्रजाति है। ये जिस क्षेत्र में रहता है वहाँ का ये सबसे आम kachhua है और सबसे लोकप्रिय भी। आपको बता दूं कि ये kachhua बिल्कुल लाल कान वाले कछुए की तरह ही दिखाई देता है और अक्सर लोग इन्हें देखकर भ्रमित हो जाते हैं। इन्हें पहचानने का एक ही तरीका है और वो है इनके सिर पर लाल कान वाले निशान, जो इन दोनों प्रजातियों को अलग करते हैं। इस कछुए के कवच में आमतौर पर भूरा और काला रंग होता है, जिसमें अक्सर चमकीले पीले रंग की धारियां होती है, जबकि इसकी त्वचा में हरा रंग होता है जिसमें अलग अलग पीले धब्बे होते हैं। इनके पैर और गर्दन में पीले स्लाइड जैसा डिजाइन होता है जो देखने में काफ़ी शानदार लगता है। ये कछुए धीमी गति से चलने वाले नदियों, दलदलों, बाढ़ के मैदानों में पाए जाते हैं। नंबर आठ, रिंग्ड मैप turtle. दोस्तों, ये kachhua सिर्फ मिसिसिपी और लुइसियाना के पर्ल नदी में पाया जाता है। ये कछुए चौड़ी नदियों में रहना पसंद करते हैं जिसमें या तो मिट्टी और रेतीले तल होते हैं।
और जिसके बीच में मजबूत धाराएं होती हैं। इन्हें मलबे और गिरे हुए पेड़ों द्वारा बने स्थलों की ज़रूरत होती है। अगर बात करें इनकी सुंदरता की तो इनके सिर पर पीले और नारंगी धब्बों के साथ गहरे पीले रंग के गोले होते हैं और इसके कवच के चारों किनारों में पीले रंग के अर्धगोलाकार पैटर्न होते हैं और इसकी अंडर बेली भी पीले रंग की होती है। अगर इनके सिर को ध्यान से देखा जाए तो वहाँ एक बड़ी पीली पट्टी होती है जो उसके नाक से होकर आंखों के पीछे तक जाती है, जबकि पैरों में एक या दो धारियाँ होती है जो उनकी लंबाई के साथ साथ चलती है। इन कछुओं को सबसे कमजोर प्रजाति के लिस्ट में रखा गया है क्योंकि ये जरा सी प्रदूषण वाली जगह पर दम तोड़ देते हैं। अगर ऐसे में कोई तूफान आता है तो इन पर खतरा बढ़ जाता है और इनके साथ साथ इनके पालतू व्यापार के कारण ये प्रजाति खतरे में है। नंबर सात, रेडिएलेटेड टॉर्टोइज। दोस्तों ये kachhua सिर्फ मेडागास्कर द्वीप के दक्षिणी और पश्चिमी भागों में पाया जाता है। ये kachhua सोलह इंच और इकतालीस सेंटीमीटर की लंबाई तक बढ़ सकता है और इसका वजन पैंतीस पाउंड और सोलह किलोग्राम तक होता है। अगर बात करें इसकी सुंदरता की तो इसकी सुंदरता इसके कवच पर है। इसके कवच में पीले रंग की रेखाओं के साथ शानदार ढंग से केंद्र बिंदु बना हुआ है जो बिल्कुल किसी तारे की तरह लगता है और इसीलिए इसका नाम रेडिएलेटेड टॉर्टोइज रखा गया है। इस कछुए के कवच का जो डिजाइन पैटर्न है वो बिल्कुल किसी आसमान में चमकने वाले तारे की तरह है जो किसी अन्य प्रजातियों में देखने को नहीं मिलती। ये kachhua अपने पचास साल के जीवन काल में मुख्य रूप से घास, फल और रसीले पौधों को खाता है और एक ही जगह पर नियमित रूप से चरने के लिए जाना जाता है। नंबर छः, ऑर्नेट वुड turtle. दोस्तों लकड़ी की तरह दिखने वाला ये kachhua मध्य अमेरिका के उत्तरी कोस्टा में जंगली इलाकों में पाया जाता है। दोस्तों ये एक स्मार्ट और अच्छे स्वभाव वाला kachhua है। ये प्रजाति पालतू व्यापार और लकड़ी की तरह दिखने के कारण पूरे अमेरिका में प्रसिद्ध है। ये kachhua अपने विभिन्न रंगों के लिए जाना जाता है। जो लोग कोस्टा रिका से हैं वो इस कछुए को अच्छी तरह से जानते हैं। इनमें से कुछ कछुए हैं जो पीले और नारंगी रंग के साथ होते हैं और इनके कवच के बहुत से भागों में काले धब्बे होते हैं। ये kachhua हरी पत्तियां, प्रोटीन फल और हरी सब्जियों को अपना आहार बनाता है और इन कछुओं को अपना भोजन निकलने के लिए पानी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। वैसे ये kachhua बहुत ही रंगीन है। नंबर पाँच, डायमंड बैक टेरेपिन। दोस्तों ये kachhua संयुक्त राज्य अमेरिका के खारे तटीय इलाकों में पाया जाता है। दोस्तों कछुए की ये प्रजाति बहुत ही खूबसूरत है। बात करें इसकी खूबसूरती की तो इसका कवच भूरे या हरे रंग का होता है जो लगभग काले रंग के बराबर है। इसके कवच में उठे हुए ये नोक ग्रे या सफ़ेद रंग के होते हैं और इसकी सफ़ेद त्वचा पर काले धब्बे या लंबी धारियाँ होती है जो इसकी खूबसूरती में चार चांद लगा देती है। ये खूबसूरत kachhua मीठे पानी में बहुत ही मज़े से रहता है, लेकिन पास के समुद्री वातावरण के कारण इसका ये मज़ा ज़्यादा समय तक नहीं रहता। लेकिन फिर भी समुद्र के इस खारे वातावरण में इनके पास अलग अलग लवण होते हैं जो इन्हें जिंदा रहने में मदद करते हैं।
जिसके बाद ये अपनी पूरी शक्ति से खारे पानी में अपना जीवन बिताते हैं। ये kachhua ताज़े पानी को प्राप्त करने के लिए बहुत से तरीके अपनाता है, जिसमें से एक वर्षा के दौरान ये अपने सिर को खारे पानी के ऊपर उठाता है, जिसके कारण वर्षा का जल सीधा इसके मुंह में जाता है। नंबर चार, इंडियन स्टार टॉर्टोइज। दोस्तों ये kachhua भारत, श्रीलंका, पाकिस्तान के ठंडे जंगलों, झाड़ियों और घास के मैदानों में पाया जाता है। बात करें इसकी सुंदरता की तो इसके काले कवच में पीले रंग के बड़े स्टार्स बने होते हैं, जो पीली मोटी धारियों के साथ पूरे कवच में फैले होते हैं। कहा जाता है कि इनका ये रूप बहुत बड़ा छलावरण है, क्योंकि जब ये झाड़ियों में होते हैं तो इन्हें देख पाना बहुत मुश्किल होता है। दोस्तों ये कछुए ज़्यादातर सुबह और कड़ी दोपहर के दौरान सक्रिय होते हैं और बाकी के दिनों में ये kachhua यानी बरसात के दिनों में वनस्पति या किसी और चीज़ के नीचे शरण लेता है। ये kachhua ज़्यादातर घूमना पसंद करता है और दिन का ज़्यादातर समय घूमने में ही बिता देता है। नंबर तीन, येलो ब्लॉच मैप turtle. दोस्तों ये kachhua बहुत ही छोटा होता है, जो नदी में मौजूद रेत और मिट्टी के साथ रहता है। बात करें इसकी बनावट की तो इसके कवच में काले नुकीले और चमकदार कैरपास होते हैं। साथ ही इसका कवच बहुत से भागों में बटा होता है और प्रत्येक भागों में पीला और नारंगी रंग का धब्बा होता है। इसके कवच के चारों ओर एक पैटर्न है जिसमें काली गोलाकार आकृति बनी हुई है। ये दूसरे मैप्स turtle की तरह ही होता है। ये सभी वहीं रहना पसंद करते हैं जहां गिरे हुए पेड़ होते हैं। अगर कोई इनके पास जाता है तो ये जल्दी से पानी में चले जाते हैं। इनके पास जाना मुश्किल होता है क्योंकि इन्हें छूने पर मादाएं काटती है और नर अपने कवच के अंदर चले जाते हैं। नंबर दो, जियोमेट्रिक टॉर्टोइस। दोस्तों ये kachhua कालाहारी रेगिस्तान और दक्षिण अफ्रीका में पाया जाता है। कछुए की ये प्रजाति दुनिया में सबसे दुर्लभ प्रजातियों में से एक है। इनका कवच उत्तल आकार में एक काले रंग की पृष्ठभूमि पर आधारित है, जिस पर पीले रंग का स्टार पैटर्न है। ये kachhua बहुत ही सामान्य होता है और दूसरे कछुए की तुलना में बहुत अलग भी, क्योंकि इसके कवच की चौड़ाई दूसरों की तुलना में अधिक होती है, जिसके कारण इनके पैर कवच से ढके होते हैं। अफ्रीकी लोग इनके अंडे का इस्तेमाल भोजन के रूप में करते हैं और व्यापारियों द्वारा वयस्क कछुओं को पकड़कर उनका इस्तेमाल सजावटी सामान बनाने के लिए किया जाता है, जिसके कारण आज इस दुनिया में ये सिर्फ दो हज़ार से तीन हज़ार की संख्या में रह गए हैं। नंबर एक, ग्रीन सी turtle. दोस्तों ये समुद्री kachhua अटलांटिक और प्रशांत महासागर में दो अलग अलग आबादी के साथ दुनिया भर के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाया जाता है, लेकिन यह हिंद महासागर में भी पाया जाता है। दोस्तों इसका नाम आमतौर पर इसके आवरण के नीचे पाए जाने वाले हरे वसा को दिखाता है, जिसमें गहरा भूरा, हरा, पीला और काला रंग भी शामिल है। इन हरे समुद्री कछुओं को आई you C N द्वारा लुप्त होने वाली प्रजाति माना जा रहा है, क्योंकि इन्हें कई खतरों का सामना करना पड़ता है।
जिसमें निवास स्थान का नुकसान, अंडों की कटाई, घोंसले के समुद्र तटों को नुकसान और मछली पकड़ने वाले जाल भी शामिल हैं। दोस्तों, ये सबसे बड़े समुद्री कछुओं की प्रजातियों में से एक है, लेकिन इसकी खास बात यह है कि ये एकमात्र ऐसा भी है जो पूरी तरह से शाकाहारी है। इस प्रजाति के भीतर एल्बिनिज्म होता है, लेकिन ये अधिकतर लंबे समय तक जीवित नहीं रहते क्योंकि इनका असामान्य रंग इनके शिकारियों को इनके पास ले आता है। लेकिन अगर ये वयस्क होने तक जीवित रह जाते हैं तो इनकी सुंदरता देखने लायक है, जो सच में बहुत ही सुंदर होते हैं। तो दोस्तों, ये थी दुनिया की कुछ सुंदर कछुओं की प्रजातियां। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए स्क्रीन पर आ रही videos या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को चेक कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।